केवल आपने भी इन तीन टिप्स को फॉलो कर लिया और उगा लिया इस तरह से तुलसी या केयर कर ली इतनी जो कि मैं आज की वीडियो में बताऊंगा, तो जिस तरह आप मेरी पड़ती हुई कड़के कड़ाकेदार सर्दियों में भी हरी भरी तुलसी देख रहे हैं, तो आपकी भी तुलसी कुछ इस तरह होगी। नमस्कार दोस्तों, मैं गिरी आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे चैनल the GIRI BAGH पे। और आज का वीडियो फुल देखिएगा जिससे कि आपको फुल इन्फॉर्मेशन समझ आए। तो चलिए आज के वीडियो को हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कई बार कई लोग कमेंट करते हैं मेरी वीडियोस पे कि भैया हम लोग तुलसी तो कई दिन से उगा रहे हैं, कई बार तुलसी नहीं उगती और तो और हमारी जो तुलसी आती है यानी जो उगती है वो अच्छी चल नहीं पाती और विंटर में वो ख़राब हो जाती है। तो ऐसी कौन सी आप गलतियाँ करते हैं, आज हम लोग यही देखेंगे। और चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि अच्छी तुलसी कैसे उगाएँ और इसे आप सर्दियों में कैसे बचा सकते हैं केवल इन टिप टिप्स को फॉलो करके। दोस्तों, हमेशा तुलसी में एक चीज़ का बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखिए कि जब कभी भी आप लोग तुलसी विंटर्स में स्पेशल केयर करें तो कई बार जो हमारी तुलसी का पौधा होता है वो सर्दियों में एकदम सूख जाता है, उसके पत्ते छोटे-छोटे से हो जाते हैं, कई बार उसमें काले-काले से कीड़े लगते हैं। तो अगर आप बचाना चाहते हैं तो अपने पौधे को अगर आप कोई शेड दे देंगे या अगर आप किसी कोई कपड़ा इसके ऊपर रख देंगे तो आपका जो तुलसी का पौधा है बहुत अच्छा ग्रो होगा। एक्चुअली में आप लोग फैक्ट जानिए कि ऐसा होता ही क्यों है, ना कि आप सॉल्यूशन जानिए। देखिए, जब बहुत हैवी ओस या बहुत ज़्यादा कड़ाके की ठंड आपके तुलसी के पौधे को लगती है तो जो आपका पौधा है ये इतनी ज़्यादा सर्दी सह नहीं पाता। और हिंदुइज़्म में एक फेस्टिवल होता है जिसे कि कहा जाता है तुलसी विवाह। तो तुलसी विवाह हमारे छोटे-मोटे तुलसी के पौधे को बचाने के लिए ही कराया जाता है साइंटिफिक तौर पे कि हमारी तुलसी कई बार सह नहीं पाती इतनी ज़्यादा सर्दी, तो हम उसे कवर अप करते हैं। तो सबसे पहला काम जो कि है कवर करना। और तो और हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ भी डालनी होती है जिससे कि हमारी तुलसी बची रहती है, तो वो वीडियो के मैं एंड में बताऊंगा। और चलिए दूसरा टिप जानते हैं। तो फ्रेंड्स, दूसरी टिप ये है कि आप लोगों ने कई बार ये चीज़ सबके मुंह से सुनी होगी कि तुलसी की मंजरी को तुरंत आते ही काट देना चाहिए। चलिए इसके पीछे का साइंस जानते हैं कि ऐसा होता क्यों है। एक्चुअली में फ्रेंड्स, जब कभी भी आपके पौधे में मंजरी आती है तभी काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स प्लांट के खींच लेती है, इसके अंदर बीज बनता है और तुलसी का पौधा या कोई भी पौधा उसके सीड के प्रोडक्शन के बाद बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है और तुलसी का प्लांट एक से दो बार मंजरी देने के बाद अपनी साइकिल कंप्लीट कर लेता है और ये डेड हो जाता है। हालांकि विंटर्स में आप लोगों के तुलसी के चार छः या दस पंद्रह पत्ते पीले होकर सूख जाना एक बहुत नॉर्मल सी बात रहेगी, बट अगर आपके पौधे ज़्यादा पीले होते हैं तो उसके लिए भी मैं एक टिप लाया हूँ, जो कि मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा। एक्चुअली में वो कुछ ऐसा पदार्थ है जो कि आप लोगों को डालना है और ये चीज़ तो आप लोग को करनी ही है कि आप लोग अपने पौधे के मंजरी को स्टार्टिंग में ही काट काट के इस तरह से तोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आपने इसको बड़ा रहने दिया तो आपके पौधे में अभी तो नहीं बट बाद में असर ज़रूर दिखेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पौधे इसी तरह से कमज़ोर हैं तो एक बार ज़रूर ये टिप अपनाइएगा और मंजरी आते ही यानी कि उसके शूट दिखते ही तुरंत काट दें, एक दो दिन का भी इंतज़ार ना लें। तो चलिए अब तीसरी और महत्वपूर्ण टिप की तरफ बढ़ते हैं। और बची हुई इन तुलसी की मंजरियों पत्तियों को तुलसी जी को ही समर्पित कर दें या तुलसी के पौधे में ही इस तरह से उठा के डाल दें। तो फ्रेंड्स, तीसरी और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ कि जब कभी भी आप हम लोग आपको गुड़ाई करने के लिए कहते हैं तो उसके पीछे का रीज़न ये है कि जब आप अपने पौधे की गुड़ाई करते हैं तो आपके पौधे में नाइट्रोजन हवा से जाता है और आपके पौधे में थोड़ा एयरेशन का प्रोसेस होता है। तो आपका कोई भी प्लांट हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है उसके लिए कि आप लोग अपने पौधे की गुड़ाई करें, यानी कि उसे अपनी खुरपी, कन्नी या जो भी आप लोग के पास इक्विपमेंट है उसे कुछ इस तरह से खोद लें जिससे कि जो आपकी मिट्टी हो वो थोड़ी लूज़ हो जाए और आप लोग को भी थोड़ी हेल्प मिले आपके पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए। तो अपने सिंपल आप लोग को तुलसी के पौधे को इस तरह से खोद लेना है। और अब मैं वो आपको चीज़ बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हल्दी। तो आखिर हल्दी क्यों डालें, हमारा पौधा तो स्वस्थ है। हल्दी इसलिए डालें, अगर आपका जो पौधा बहुत पीला हो रहा हो, उसके पत्ते बहुत पीले हो रहे हो, तब आपको हल्दी डालनी है, क्योंकि विंटर्स में या कोई भी सीज़न में कई बार हमारी तुलसी जी इसलिए पीली होने लगती हैं क्योंकि ओवर वाटरिंग होती है। और विंटर्स में तो कई बार जो हमारा पौधा है वो इतनी तेज़ धूप नहीं रहती कि अपने पूरे जो मॉइस्चर है उसको वो रिड्यूस कर पाए। यानी कि जो आपकी मिट्टी में थोड़ी गीला गीली सी मिट्टी रहती है, कई बार वो भी fungus का उसी के कारण fungus लगती है। तो अपनी हल्दी, अपने पौधे को इस तरह से हल्दी की जड़ में डालें, जिस तरह से आप लोग को इस वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद उसको इस तरह से कुछ चला दें, गुड़ाई दोबारा कर दें। ऐसे में जो आपका पौधा रहेगा वो एकदम स्वस्थ रहेगा और आपके पौधा कई दिन तक चलेगा तुलसी जी का। दोस्तों, और तीन टिप्स तो कंप्लीट हो गई, साथ ही साथ एक और चीज़ जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप कभी भी तुलसी को बिल्कुल भी सर्दी के सीज़न में अगर बीज से उगा रहे हैं तो मत उगाइए। तुलसी को हमेशा उगाइए अपना अगस्त से सितंबर में। अगर बीज उसका कलेक्ट करके रख लें, उसके बाद इसे इस महीने में अगर आप उगाएँगे जुलाई अगस्त में, तो वो एकदम जवान रहेगी, उसका पौधा एकदम यंग रहेगा और उसका जो इम्यून सिस्टम है वो भी काफ़ी हार्ड रहेगा। तो ऐसे में जो आप लोग का प्लांट है वो काफ़ी दिन तक चलेगा और अच्छे से चलेगा। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि पहले आप हर एक पौधे के लाइफ साइकिल के बारे में, प्रोडक्शन के बारे में, फ्लावरिंग, फ्रूटिंग, केयर और सारी इन्फॉर्मेशन रख लें, उसके बाद ही कोई पौधा उगाएँ। क्योंकि अगर आप लोग उगाएँगे आप लोग का टाइम वेस्ट होगा, आप लोग को चीज़ें समझ नहीं आएँगी और आप लोग का गार्डनिंग से मन हट जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर आप लोग को कोई भी पौधे की कोई भी केयर ना समझ आती हो तो बस आप मुझे कमेंट कर दिया करिए। बाकी आज वीडियोस के थ्रू मैं ट्राई कर, मैं ट्राई करता हूँ कि हर एक आदमी की क्वेरी को उठा सकूँ और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपलोड कर सकूँ अपने माध्यम से कि आप लोग तक पहुँच पाए। और उम्मीद है कि तुलसी की इतनी सिंपल केयर आप लोग तो कर ही सकते हो। देखिए, बताने को तो और भी तुलसी की दो तीन बातें हैं, पर जो प्रमुख कारण या जो मेन रीज़न होते हैं कुछ यही होते हैं। तो इसीलिए आज के थ्री टॉपिक्स को मैंने हाईलाइट किया था। तो उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लें। Thank you.